कुंभ राशि, कुछ तो चमत्कार होने वाला है, आपकी पूरी जिंदगी बदलने वाली है। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, 13 जून का आपका kumbh rashifal कैसा रहेगा आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों इन दिनों में कुंभ राशि के जीवन में कुछ तो चमत्कार होने वाला है। दिन मिले जुले परिणाम लेकर आएगा। घरेलू चीजों को खरीदने में अधिक पैसे खर्च हो सकते हैं। आपको रोजगार के उचित अवसर प्राप्त होंगे। माता-पिता का आशीर्वाद आपको मिल-, मंजिल तक जो कि पहुंचने में मदद करेगा। राजनीति में आप सक्रिय भूमिका निभाएंगे। विरोधी स्वयं ही परास्त हो जाएंगे। शाम तक कुछ थकान महसूस करेंगे। इस राशि के लोगों को कानूनी मामलों से बचने की जरूरत है। सामान्य राशिफल की बात करें तो आप अपने किसी दोस्त के लिए काफी मददगार भी साबित हो सकते हैं। किसी छोटे से बदलाव के कारण आपका मनोबल बढ़ सकता है। आप ऑफिस में काफी सोच विचार भी कर सकते हैं। आपके सहयोगियों से आपकी अच्छी बन सकती है। आपको पार्टनर से भी सुख मिल सकता है। आपका मनोबल आपके जोखिम भरे काम में भी आपको सफलता दिला सकती है, जिससे आपका समाज में भी सम्मान बढ़ सकता है। आपके जीवन साथी के साथ संबंधों और रोजमर्रा की स्थिति में भी बदलाव आ सकता है। आपके जीवन में कोई महत्वपूर्ण बदलाव हो सकता है और आप बहुत महत्वपूर्ण दौर से गुजर सकते हैं। आपको जल्द ही नई नौकरी या फिर प्रमोशन का अवसर भी मिल सकता है। जल्द ही आपका कोई नया कार्य भी शुरू होने वाला है। ध्यान रखने में वाले बातों के बारे में जानते हैं। समय काफी हद तक ठीक-ठाक रहेगा, परंतु आप किसी बात को लेकर काफी परेशान रहेंगे। आपके मन में कुछ नया करने की इच्छा जागृत हो सकती है। परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत बनने की आप हर संभव कोशिश करेंगे। धार्मिक कामों में अधिक पैसा खर्च हो सकता है। बेरोजगार लोगों को शीघ्र ही अच्छी नौकरी मिल सकती है। वाहन का प्रयोग सावधानी पूर्वक कीजिएगा। अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों जल्द ही आपके करियर में बड़ा परिवर्तन आएगा और हो सकता है कि आपको सरकार और संबंधित एजेंसियों के साथ काम करने का मौका मिले। यह समय अपने कौशल और गुणों का मूल्यांकन करने का है। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। अपने नेतृत्व में आप कंपनी को नए मुकाम तक ले जा सकते हैं। एक आधिकारिक बातचीत या व्यावसायिक बैठक आपके लिए चिंता का कारण बन सकती है। नए अनुबंध और सौदे की भी संभावना बन रही है। अपने अनुभवों को दूसरों के साथ बांटें, इससे आपको काम करने के नए तरीके प्राप्त होंगे। अगर आप प्रयास करके असफल होते हैं तो यह प्रयास न करके सफल होने से कई गुना होता है।
दोस्तों, अब बात करते हैं आपका करियर राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। काम करने के आपके नवीन तरीकों के कारण आपको उच्च अधिकारियों से सम्मान मिल सकता है। अपनी इस रचनात्मकता से आपको और लाभ उठाने की कोशिश करनी चाहिए। आपको अपने नकारात्मक अनुभवों से भी कुछ सीखना चाहिए और भविष्य में उन्हें नई तरीके से करने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही आपको विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम करने की कला भी सीखनी लेनी चाहिए। लव राशिफल की बात करें तो भाई बहन या फिर पड़ोसियों की समस्याएं सुलझाने में आप व्यस्त रह सकते हैं। लव लाइफ के संकटों के कारण आप सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करेंगे। दोस्तों के साथ घूमने फिरने या फिर फिल्म देखने का आमंत्रण भी आपको मिल सकता है। प्रेम में अधिकता और भावुकता अभी आपको परेशानी में डाल सकती है। आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। घुटनों और जोड़ों की परेशानियों से बचकर रहें। आप नियमित रूप से खेलें और जिम करें। अपने जोड़ों के बारे में सोचें और थोड़ा सा ध्यान दें। आप काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे और नियमित रूप से जिम भी जाएगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि नीम करोली बाबा ने कौन सी चीज़ें दिखना व्यक्ति के लिए शुभ होता है उसके बारे में बताया है और जिससे कि अच्छा समय भी शुरू होने वाला है, ऐसा हमें संकेत मिलते हैं। दोस्तों, संसार में हर कोई मनुष्य अपने जीवन में कामयाब होना चाहता है, लेकिन सिर्फ चाहने से कुछ नहीं होता। इसके लिए जीवन में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और सही मार्ग पर चलना भी पड़ता है। वही हिंदू धर्म में संत, महात्मा, ऋषि, मुनि एवं गुरु का गहरा महत्व है। जो भी व्यक्ति इन सभी के द्वारा बताए गए आध्यात्मिक मार्ग पर चलते हैं उसे जीवन में कई प्रकार की सफलताएं प्राप्त होती हैं। कि उन्हें इन्हीं से एक नीम करोली बाबा विख्य प्रख्यात संत थे, जिनके भक्त न सिर्फ देश में ही बल्कि विदेशों में भी मौजूद है। नीम करोली बाबा को हनुमान जी का अवतार माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नीम करोली बाबा के पास दैवीय शक्तियां थी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बाबा के दरबार में जो कोई भी आता है वह खाली हाथ वापस नहीं जाता। बाबा के दर्शन मात्र से ही शांति और सफलता प्राप्ति होती है। नीम करोली बाबा ने अपने जीवन काल में कई लोगों का मार्गदर्शन किया था और ऐसी बहुत सी बातें बताई थी जिनसे व्यक्ति को कामयाबी मिल सकती है। आज भी बाबा के प्रति भक्तों की गहरी श्रद्धा और आस्था है। उनके चमत्कारों के किस्से लोगों तो लोगों की जुबान पर भी होते हैं। नीम करोली बाबा भक्तों को धर्म, ज्ञान और सफल जीवन से जुड़ी कुछ बातें बताते हैं। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से नीम करोली बाबा के द्वारा बताए गए शुभ संकेत बताने जा रहे हैं। पहला है साधु संत का दिखना। नीम करोली बाबा के मुताबिक यदि किसी व्यक्ति को नियमित रूप से साधु या संत के दर्शन होते हैं तो उसे समझ लेना चाहिए कि भाग्य बहुत ही जल्द खुलने वाला है। जी हाँ, क्योंकि साधु संतों को भगवान का भेजा हुआ दूत माना जाता है। वह आपके जीवन को एक नई राह दे सकते हैं।
अगला है भावुक होना। नीम करोली बाबा के अनुसार अगर व्यक्ति हर समय सच्चे मन से भगवान का भजन और कीर्तन करता है, इसके साथ ही व्यक्ति भक्ति में इतना डूब गया होता है कि उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं, तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। यह संकेत व्यक्ति को कई प्रकार की परेशानियों से छुटकारा दिलाता है। अगला है पशु पक्षियों का घर पर नियमित आना। नीम करोली बाबा के द्वारा ऐसा बताया जाता है कि जिस व्यक्ति के घर पर नियमित रूप से पशु पक्षी आते रहते हैं तो यह भी एक अच्छा संकेत माना जाता है। इसका मतलब है कि व्यक्ति के अच्छे दिन बहुत ही जल्द शुरू होने वाले हैं। इसके साथ ही देवी देवताओं की कृपा भी उनके ऊपर बरसने वाली है। यह संकेत इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि घर परिवार में खुशियां भी आने वाली हैं। तो दोस्तों, यह थे कुछ संकेत जिससे कि आपकी जीवन में अच्छे दिनों की शुरुआत हो सकती है। दोस्तों, इन वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि पंचांग, ज्योतिष, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो Trending Rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली सा बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह हर राशिफल के रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।